पहलवान और कांग्रेस नेता बजरंग पूनिया को जान से मारने की धमकी मिली। उन्हें एक विदेशी नंबर से धमकी भरा मैसेज आया। मैसेज में उन्हें कांग्रेस पार्टी छोड़ देने की हिदायत दी गई। इस मैसेज के बारे में बजरंग पूनिया ने हरियाणा के सोनीपत में पुलिस से शिकायत की है। पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए मामला दर्ज किया और जांच शुरू कर दी। हाल ही में किसान कांग्रेस के वर्किंग चेयरमैन बने बजरंग पूनिया के मुताबिक उन्हें रविवार 8 सितंबर को व्हाट्सएप पर एक धमकी भरा मैसेज मिला। यह मैसेज एक अनजान विदेशी नंबर से आया था, जिसमें लिखा है कि बजरंग को कांग्रेस छोड़ देना चाहिए, नहीं तो उनके परिवार और उनके लिए अच्छा नहीं होगा। धमकी देने वालों ने कहा कि ये उनकी आखिरी धमकी है, चुनाव से पहले हम दिखा देंगे कि हम क्या चीज़ है। जहां शिकायत करनी है कर लो, ये हमारी पहली और आखिरी चेतावनी है। सूत्रों के मुताबिक धमकी मिलने के बाद बजरंग ने सोनीपत बहादुरगढ़ थाने में शिकायत दर्ज कराई है। थाना पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। पुलिस का कहना है कि वे इस मामले को गंभीरता से ले रहे हैं और धमकी देने वाले शख्स की पहचान करने के लिए सभी ज़रूरी कदम उठाए जा रहे हैं। बजरंग और उनके परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। इस धमकी के बाद बजरंग की सुरक्षा बढ़ाई जा रही है।